देखिए कल जो एक एलिमेंट वाला क्वेश्चन था वो सही क्वेश्चन था, वह एग्जाम्पलर का, हम लोग थोड़ा सा हड़बड़ा गए थे, यानी कि हड़बड़ हम लोग थोड़ा जल्दी में आ गए थे, इसलिए उसको मैं करा दूंगा, ठीक है, ऐसा कुछ है नहीं, कहो तो मैं अभी करा दूं। वैसा मैं सोच रहा था एग्जाम्पलर की सीरीज़ एक मतलब रिवीजन कराने के लिए बीच में एग्जाम एग्जाम के एक डेढ़ घंटे दो तीन घंटे में हो जाती है, तो वो मैं करा देता। चलो अभी देखते हैं ज़रा, चलो अभी देखते हैं, इसको देखते हैं पहले, है ना। वो क्वेश्चन सही क्वेश्चन था, हम लोग ने ध्यान से पढ़ा नहीं है उसको। चलिए आप इधर आइए फटाफट जल्दी से, ये वाला क्वेश्चन देखिए, name the method to extract metal of high reactivity. अब आपको पता है इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन, उसके बाद पता है ना हाई रिएक्टिविटी इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन। फिर name the main ore of mercury, mercury के ओर का नाम आपको पता है सिनाबार है, H G S. How is mercury obtained from its ore, mercury को हम उसके ओर से कैसे ऑब्टेन करते हैं, तो आपको पूरी कहानी पता है। मरकरी को आप क्या करोगे, रोस्टिंग करोगे इसकी, ठीक है। उसके बाद ऑटो रिडक्शन या सेल्फ रिडक्शन हो जाता है। उसके बाद पढ़िए, explain what is thermite reaction, है ना, तो thermite reaction and how it is use, ये सब आप लोग को पता है। अब आगे बढ़िए जरा, ठीक है, ये सारी बातें आप लोग को पता है, आगे बढ़िए। अच्छा ये भी हो गया था क्या, चलो क्वेश्चन देखते हैं, देखते हैं भाई क्वेश्चन क्या दिया मैंने उन्होंने ना। क्वेश्चन देखिए, Some metals react with water and produce metal oxides and hydroxide and liberate hydrogen gas. Metal like sodium and potassium react violently with the cold water. How calcium reacts less, uh, however calcium reacts less violently with the cold water because it is less reactive as compared to sodium potassium. Magnesium does not react with cold water, it reacts with hot water to form magnesium hydroxide and hydrogen gas. Metals like aluminum, iron, zinc do not react with cold water as well as hot water, but they react with steam to form metal oxide and hydrogen. अब देखिए जरा ध्यान से, आप एक काम करो, ये पैराग्राफ आपका बच्चों NCERT से लिया गया, अगर आपको छोटा मोटा दिख रहा हो यहाँ तो पढ़ लीजिए आराम से, एक बार पढ़ लो ऐसे ही। क्वेश्चन नंबर 11 का पूरा पैराग्राफ पढ़िए आराम से, पढ़िए, इतना दिख रहा होगा है ना, इतना दिख रहा होगा आपको, पढ़ लीजिए। अब देखो वही सारी बातें लिखी जो NCERT में थी, है ना। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, which gas is produce when the reactive metals reacting with water, react with water. बताइए कौन सी गैस निकलती है, हाइड्रोजन गैस, सबको पता है, बहुत आसान है। अगला सवाल, how can we extinguish, how can we extinguish fire, है ना, आग को एक्सटिंग्विश, आग को कैसे बुझाया जा सकता है, कौन सी गैस से, बताइए कौन सी गैस से आग को बुझा सकते हो आप, बताओ। बाय कार्बन डाइऑक्साइड, आपको पता है। लेकिन पता है क्या, सुनो, इसमें अगर इस तरीके से आंसर आ ही गया है तो आप कोई एग्जांपल लिखोगे एसिड बेस एंड सॉल्ट में किसी डिवाइस का नाम आपने पढ़ा था, बताइए कोई केमिकल डिवाइस थी आपके पास, क्या नाम था उसका, बताओ क्या नाम था उसका, अरे।
Yes yes yes, soda fire extinguisher, yes, वो वाली रिएक्शंस आप लिख दीजिएगा यहाँ पर। फिर why sodium is kept in kerosene oil, <clears throat> पता ही है। Which metal did not react with water even in the presence of steam, ठीक है ना। तो स्टीम के प्रेजेंस में <clears throat> कौन सा मेटल रिएक्शन नहीं करता है, तो कौन कौन से मेटल है जो स्टीम से भी रिएक्शन नहीं करते हैं, याद है? लेड हो गया, कॉपर हो गया, आपका गोल्ड हो गया। कॉपर इसमें बेस्ट एग्जांपल था, आपको पता है, कॉपर स्टीम से भी रिएक्शन नहीं करता है। How can we prevent iron from rust, iron को आप रस्ट से कैसे प्रिवेंट कर सकते हो? ऑयलिंग कर दो, ग्रीसिंग कर दो, गैल्वेनाइजेशन कर दो, ठीक। तो ये सब आपको पता है। आगे बढ़िए, अब देखो, देखते हैं भाई क्या ही, बस खत्म होने वाला है यार ये तो, है ना, ये तो खत्म होने वाला लग रहा है कि एग्जाम्पलर की भी रिवीजन मैं कुछ ना कुछ करा दूँगा, है ना, खत्म होने वाला है यार ये तो, है ना। चलो अगला सवाल देखो बच्चों, यहाँ से कह रहा है a non metal capital A is an important constituent of our food and form two oxide B and C. बहुत आसान है यार, बताओ क्या, बी इज टॉक्सिक, पहले भी कर चुके हैं, छोड़ दो सवाल। और हाँ एक चीज याद रखिएगा, ये जो एलिमेंट ए है आपका कार्बन, ये कहाँ बिलोंग करता है, पढ़ लो पढ़ लो सवाल पढ़ लो, ये कहाँ बिलोंग करता है, इसका ग्रुप नंबर याद रखना, कार्बन का ग्रुप नंबर कौन सा है, 14 है पीरियोडिक टेबल में, कार्बन का ग्रुप नंबर 14 है, देख लीजिए आपको टॉक्सिक गैस कार्बन मोनोऑक्साइड और आपका जो ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है वो कार्बन डाइऑक्साइड। पढ़ लीजिए भाई सवाल पढ़ लीजिए फटाफट। अब देखिए बच्चों यहाँ पर हम लोग अगला सवाल देखते हैं। देखिए 2012 में उसने पूछा, 3 नंबर में सवाल पूछा, बहुत सही भाई, बहुत सही, बहुत सही। देखो कह रहा a metal X left in moist air for a longer time loses its shiny brown surface and gains a green coating. अब बताओ भाई ग्रीन कोटिंग कौन गेन करता है, बताइए कौन सा मेटल है जो आपका ग्रीन कोटिंग गेन करता है बच्चों, बताइए। कॉपर नहीं करता है, बेसिक कॉपर कार्बोनेट की लेयर आ जाएगी भाई, चेक कर लो। अच्छा कुछ बच्चे कहते हैं इसकी रिएक्शन बता दो, इसकी कोई रिएक्शन आपको नहीं करनी है, इसकी रिएक्शन आपके सिलेबस में नहीं है, परेशान मत होइए, ठीक है, इसकी रिएक्शन आपके सिलेबस में नहीं है, ठीक है ना, बस फॉर्मूला आपको याद करना है, ठीक है, basic carb basic copper carbonate का आपको फॉर्मूला याद रखना है। वाई हैज दिस हैपन, तो यहाँ से यहाँ तक का आंसर ये रहा कि मेटल आपका कौन सा है, कॉपर है, मेटल कौन सा है आपका, मेटल कौन सा आपका, कॉपर है। जो ग्रीन कलर की कोटिंग हो जाती है वो कौन सी है, मेटल कोरोड हो जाता है, आपको पता है। The metal has corrode because of being expose to moist air. Green compound जिसको हम क्या बोलते हैं, basic copper carbonate, C U C O three dot C U O H whole twice की कोटिंग आ जाती है, ठीक है, मेटल आपका कॉपर है। अगला सवाल, name and give the chemical formula of this compound of this given coloured compound and identify the metal. तो भैया फॉर्मूला बता तो दिया हमने, ठीक है, और आइडेंटिफाई मेटल भी कर लिया। List two ways to prevent this process, ठीक है, इस प्रोसेस को प्रिवेंट करने के लिए दो तरीके हमें यहाँ पर बताने हैं, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर आप समझो जरा कि आप क्या कर सकते हो स्टूडेंट्स, यहाँ पर यस, आप यहाँ पर देखिए क्या कर सकते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है, पेंटिंग कर सकते हो, ग्रीसिंग कर सकते हो, ऑयलिंग, ये मुझे बेस्ट लग रहा है यहाँ पर। और इसके बाद यस, कॉपर का कोरोजन बनाने बचाने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं बताइए, क्या गैल्वेनाइज कर सकते हैं कॉपर को? क्या कॉपर को हमको तो NCERT में पढ़ाया था कि हम गैल्वेनाइजेशन किसका कर सकते हैं बताइए, आयरन का, है ना, आयरन का हम गैल्वेनाइजेशन कर सकते हैं, ओके। तो कॉपर का कहीं हमें गैल्वेनाइजेशन नहीं पढ़ाया गया था NCERT के अकॉर्डिंग, ओके, तो कॉपर का तो हमें नहीं पढ़ाया गया था, तो क्या करें बताइए, ये मेरे ख्याल से हमें यहाँ नहीं लिखना चाहिए, ठीक है ना। वन मार्कर क्वेश्चन था, आप पेंटिंग कर दीजिए, ग्रीसिंग कर दीजिए, ऑयलिंग कर दीजिए, क्योंकि गैल्वेनाइजेशन हम किसका करते थे, आयरन का और स्टील का, ठीक है, आयरन का और स्टील का। देख लीजिए आप यहाँ पर NCERT में, ये देखिए यहाँ पर आइए जरा, the rusting of iron can be prevented, इसके लिए हमें गैल्वेनाइजेशन यहाँ पर दिया हुआ था। तो आप एक काम कर दो ना, अगर आपको कॉपर की, अगर आपको कॉपर की क्या करनी है, बेसिक कार्बोनेट लेयर बचानी, तो भाई एलॉय बना दो ना, कॉपर का एलॉय बना के यूज कर लीजिए। सही बात है कि नहीं बताइए, कॉपर का एलॉय भी तो बना सकते हैं, इससे उसके ऊपर रस्टिंग नहीं होगी, एलॉय से भी तो रस्टिंग नहीं, रस्टिंग कह रहा हूँ सॉरी, उसका कोरोजन नहीं होगा, तो एलॉय भी बना सकते हो। फॉर अ पर्टिकुलर यूजेस हम ब्रास बना सकते हैं, जो कि किसका किसका एलॉय है, कॉपर एंड जिंक का, एंड हम ब्रॉन्ज बना सकते हैं जो कि किसका एलॉय है, कॉपर एंड टिन का, ठीक है। लेकिन पता है मैं आपको बताऊं, आपको मैं बताऊं, अगर आपको प्योर कॉपर ही यूज करना है, ठीक है, क्योंकि उसने आपको बोला, पढ़ो ध्यान से, हम एलॉय यहाँ पे मत लिखिएगा, एलॉय मत लिखिए, पता है क्यों, क्योंकि उनको मेटल एक्स को कभी ना कभी यूज करना होगा ना, मान लो, तो आप ये कर दो ना, क्या नाम है, आप पेंटिंग करके रख दीजिए, बहुत आसान है भाई, पेंटिंग नहीं कर पाओगे बताओ, पेंट लेके कॉपर पे पेंट कर दो, बहुत आसान है। ऑयल लगा के छोड़ दीजिए, ग्रीस लगा के छोड़ दीजिए, बहुत आसान है, क्या दिक्कत है, है ना। तो जब भी हमें, जब भी हमें वापस हमारा कॉपर चाहिए तो हम डीग्रीसिंग कर लेंगे सोडियम हाइड्रोक्साइड की हेल्प से, याद है बताइए, हम डीग्रीसिंग कर लेंगे, क्या दिक्कत है, और मेटल को यूज कर लेंगे, सही है। तो ये चीज है, क्या दिक्कत है। तो इसमें ये सब रिस्क मत लीजिए, फालतू चीजें मत लिखिए, ठीक है, जो आपने, आपकी जो नॉलेज है उसके अकॉर्डिंग आंसर आप दीजिए, ठीक है। तो ये हो जाएगा सवाल आपका, ठीक ठीक। उसके बाद नेक्स्ट आइए बच्चों यहाँ पर, ठीक है, ये देखिए, अब देखो question number three, giving one example of each, explain the method of obtaining the following metals from their compound. Metal A which is low in the reactivity series. अब यार क्या ही मैं बताऊं, low in the reactivity series में आप किसका एग्जांपल देंगे, सिनाबार का, बताइए आप किसका एग्जांपल देंगे बताइए, सिनाबार का। और यहाँ ऑटो रिडक्शन हो जाएगा, तो इन्होंने एक ही स्टेप में कर दिया है, इन्होंने एक स्टेप में, आपको एक स्टेप में नहीं करना है, आपको दो स्टेप में करना है, आपको टू स्टेप में करना है अकॉर्डिंग टू NCERT, ठीक। तो लो रिएक्टिविटी में आप ये वाला, क्योंकि तीन नंबर का क्वेश्चन है, तो रिएक्शन आप, रिएक्शन के साथ आप ये वाला कर दीजिएगा, कितनी बार तो आ चुका है।
ठीक है, मरकरी का चाहो मरकरी का कर सकते हो, कॉपर ग्लांस का मतलब इसका सिनाबार का चाहो सिनाबार का, और अगर आप कॉपर ग्लांस का करना चाहो तो कॉपर ग्लांस का आप कर सकते हो। एक एग्जाम्पल दे लोगे इसका, ठीक है, एक एग्जाम्पल दे लोगे इसका, ठीक। उसके बाद अब देखिए यहां पर फिर उसने हमसे क्या पढ़ाया है, पूछा है, फिर उसने हमसे metal B which is in the middle reactivity series. तो मिडिल रिएक्टिविटी सीरीज में बच्चों आपका क्या था, याद करिए, इन्होंने आधा अधूरा आंसर, इनका आंसर नहीं लिखेंगे, ठीक है ना। मिडिल रिएक्टिविटी सीरीज में हमने जिंक कार्बोनेट पढ़ा था, याद है, बताइए, और जिंक सल्फाइड, तो ये आप लिख सकते हो। इधर देखो, ये सल्फाइड ओर का स्टेप नंबर वन है और ये स्टेप नंबर टू है, ये कार्बोनेट ओर का स्टेप नंबर वन है और ये स्टेप नंबर टू है, ठीक, करेक्ट। तो ये चीज है, इसका एग्जाम्पल आ जाएगा मिडिल रिएक्टिविटी में, एग्जाम्पल ही तो पूछें, मिडिल रिएक्टिविटी में इसका एग्जाम्पल आ जाएगा, क्या दिक्कत है। और मिडिल रिएक्टिविटी में ही आपका मैग्नीज के ऑक्साइड का भी आ जाएगा। मिडिल रिएक्टिविटी में आपके मैग्नीज के ऑक्साइड को एल्युमिनियम पाउडर से रिड्यूस कराओगे, ठीक है। उसके बाद नहीं लिखना, इसको इतना जरूरी नहीं लिखना आपको, है ना, इसको इतना लिख लिख भी दोगे तो भाई तीन नंबर का सवाल है, कितनी रिएक्शन लिखोगे आप। लिखने को तो मिडिल में आप ये भी लिख दो, आयरन के ऑक्साइड को रिड्यूस करा दो एल्युमिनियम से, क्या दिक्कत है। थर्माइट रिएक्शन भी लिख दीजिए, ठीक है, आता है तो लिख दो, पांच नंबर में आ गया तो लिख दीजिएगा सारे, नहीं तो फिर इतने में ही चल जाएगा आपका, इतने में ही चल जाएगा आपका, ठीक, मिडिल रिएक्टिविटी। उसके बाद हाई रिएक्टिविटी सीरीज में बच्चों, तो हाई रिएक्टिविटी सीरीज में metal C which is towards the top of the reactivity, तो इसमें आपको इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन करना था, याद है, मोल्टन स्टेट लेना था हमें कंपाउंड का और इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन, और इसमें भी आपके sodium chloride, magnesium chloride, calcium chloride, potassium chloride का इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन और एल्युमिनियम के ऑक्साइड का इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन, याद है, बताइए, याद है। ये NCERT में देखिए लिखा हुआ है यहां पर, ये देखिए यहां पर देखिए जरा, कहाँ गया, पढ़ाया था ना आपको इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन, कहाँ गया, यहां पर देखिए जरा, ये टिक लगवाया था मैंने कि नहीं बताओ, है ना, रिएक्शंस भी करवाइए, चेक कर लीजिए। सोडियम, मैग्नीशियम एंड कैल्शियम और पोटेशियम भी आता था इसी में, इनके मोल्टन क्लोराइड लेते थे और एल्युमिनियम का नीचे लिखा है, एल्युमिनियम का हम क्या लेते थे, ऑक्साइड लेते थे, एल्युमिनियम का हम ऑक्साइड लेते थे। कैथोड पे आपको मेटल मिलता था और एनोड पे आपको क्या मिलता था, गैस मिलती थी, चाहे क्लोरीन गैस और क्लोराइड है तो क्लोरीन गैस मिलेगी, और अगर एल्युमिनियम का ऑक्साइड है तो ऑक्सीजन गैस मिलेगी। चेक कर लो, बताइए कोई डाउट है, बताइए कोई डाउट है? मेरे ख्याल से आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आगे, आज ये फिनिश हो जाए तो ज्यादा अच्छा है, देख लेते हैं। अब देखो ये वही वाला सवाल है जो कुछ लोग घबरा गए होंगे, अच्छा हुआ आ गया ये, अच्छा हुआ ये फिर से आ गया आज, है ना, अच्छा हुआ फिर से आ गया ये। ये वही वाला सवाल है आपका, अगर आपको याद हो। An alkali metal capital A gives a compound capital B, molecular mass इतना, याद है? तो मेटल ए सोडियम होता था, भूल गए हो क्या?
क्योंकि अगर मेटल ए को हम रिएक्टिंग विद वाटर, पानी से रिएक्शन करा दें, ए को अगर हम किससे करा दें, पानी से रिएक्शन करा दें, तो ए ओ एच बनता था और साथ में हाइड्रोजन गैस निकल जाती है, चेक कर लो। यानी कि मेटल ए आपका सोडियम होगा, इसको अगर आप पानी से रिएक्शन कराओगे, डायरेक्ट आंसर आए, डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, ये वाला चेंज करेगा ही नहीं। हाइड्रोजन गैस निकल गई थी, बताइए। बैलेंसिंग वैलेंसिंग आप लोग संभाल लीजिएगा, ठीक। तो यहां पर इसका ही तो मॉलिक्यूलर मास कितना होता था, याद है, 40 होता था, बताया था क्लास में। बताइए सोडियम का सिंबल क्या होता है, 11 और ऊपर 23, तो एटॉमिक मास 23, तो इसका मॉलिक्यूलर मास कितना हो जाएगा सोडियम का, 23, ऑक्सीजन 16 और हाइड्रोजन 1, तो यहां पर 40 नहीं आ गया था, बताइए। तो यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड बन रहा है, तो बी क्या है आपका, सोडियम हाइड्रोक्साइड, और ए मेटल क्या आपका, सोडियम है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, 5 नंबर में आएगा अगर आएगा तो सुन लो, और डायरेक्ट सवाल आएगा, कुछ भी नहीं चेंज किया जाएगा। तो कंपाउंड बी आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड है, 5 मार्कर क्वेश्चन है ये, ठीक। उसके बाद the compound B gives a soluble substance C on treating with the aluminium oxide. मतलब बी को अगर हम क्या करें, B gives a compound C on treatment with the, और कंपाउंड सी कैसा है, सॉल्यूबल कंपाउंड सी है। सॉल्यूबल मतलब एक्वस सॉल्ट बनेगा। सी क्या है, एक्वस है। AQ का मतलब समझ जाना एक्वस, AQ का मतलब एक्वस, सी क्या है आपका, एक्वस है। तो ट्रीट किसके साथ करना है, एल्युमिनियम ऑक्साइड के। अब आपको पता है कि बी ये रहा आपका, ये बी है, तो इसको अगर आप एल्युमिनियम ऑक्साइड के साथ करोगे NaOH को, ठीक, Al2O3 के साथ, तो ये बेस हो गया, तो ये एसिड एम्फोटेरिक वाली रिएक्शन आ जाएगी, ठीक। Okay, C is NaAlO2, yes yes, तो sodium aluminate NaAlO2, sodium aluminate आपका बनेगा। और साथ में देखो ध्यान से, ये बेस है और ये एसिड है, ये क्या आपका बेस है और ये एसिडिक इन नेचर होगा, एम्फोटेरिक होता है तो यहाँ पे एसिडिक इन नेचर ये वाली रिएक्शन में सोडियम एल्यूमिनेट बनेगा, ठीक। और यही तो आपका एक्वस सॉल्ट बनेगा, सॉल्यूबल है ना, यही तो सॉल्ट है, तो सॉल्ट प्लस वाटर बनेगा आपका, एसिड बेस रिएक्शन है तो सॉल्ट प्लस वाटर बनेगा। ये लीजिए और बैलेंस कर लीजिए इसको। तो बैलेंस हम लोग कैसे करते थे, चेक कर लो, 2 3 जा, तो यहाँ मेरे ख्याल से 2 लगाते थे, 2 और नहीं ऑक्सीजन। चलो बैलेंस करो भाई, चेक करो जरा, हम्म, कैसे करें बैलेंस, 2 और यहाँ पर 3, 3 ऑक्सीजन है, ठीक है, और यहाँ 3 प्लस 1 4 है, ठीक। तो यहाँ अगर हम 2 लगा दें, मान लो 2 3 जा 6 प्लस 1 7, तो मेरे ख्याल से यहाँ भी 2 लगता था, यहाँ शायद 4 लगता था, 4 2 जा 8, 4 एल्युमिनियम और ये फिर 4 हो जाएगा आपका। चेक कर लो क्या बैलेंस है, 4 2 जा 8 प्लस 1 9, हाइड्रोजन कितना हो गया 4, तो यहाँ मुझे 2 लगाना पड़ेगा, तो 2 2 जा 4 और 2 4 2 जा 8 प्लस 2 12, 2 3 जा 6 प्लस 4। कुछ गलती कर रहे हैं क्या?
चेक करिए इसकी बैलेंसिंग भाई, वन सेकेंड, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स प्लस फोर टेन हो तो गया, और फोर टू ज़ा एट प्लस टू सही तो है, टू फोर ज़ा एट, फोर टू ज़ा टू फोर ज़ा सॉरी टू टू ज़ा फोर हाइड्रोजन और फोर हाइड्रोजन, ऑक्सीजन भी यहाँ पे बैलेंस है, फोर प्लस टू प्लस, ठीक है, चेक कर लो बैलेंस है, बैलेंस है क्या चेक कर लीजिए। और चाहो तो पूरे को टू से डिवाइड कर दो, अगर आप पूरे को टू से वापस से डिवाइड करोगे तो ये बनेगा टू एन ए ओ एच, यहाँ भी बैलेंस ही है ये, कोई दिक्कत नहीं है, टू एन ए ओ एच और प्लस यहाँ से बनेगा क्या ये एल टू ओ थ्री, और यहाँ से टू से इसको डिवाइड करोगे तो फोर का क्या हो जाएगा two, two N A L O two, ठीक, और ये बन जाएगा एच टू ओ। क्या अभी भी बैलेंस है, चेक कर लो भाई फटाफट, क्या अभी भी, तो ये हो गई आपकी बैलेंस, यही बता रहे हो, ठीक है। वो फोर से कर दिया था बट थी वो भी बैलेंस, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हम क्या करेंगे सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखेंगे। एन ए ओ एच ये आपका सॉलिड था और ये आपका एक्वस है, ठीक, और ये आपका लिक्विड है, ठीक है, चेक कर लीजिए बैलेंस है, करेक्ट। और यही आपका एक्वस सॉल्यूशन है। तो एक्वस सॉल्यूशन कौन है आपका, सी कौन है आपका, sodium aluminate, N A L O two, N A L O two. तो ये वाली रिएक्शन मत लिखना, नीचे वाली लिखोगे, ठीक है ना। कोई डाउट है बताइए। आइडेंटिफाई एबीसी, तो एबीसी हम लोग पहचान गए, एंड हमें क्या लिखना है यहाँ पर, हमें रिएक्शन लिखनी थी, तो ये रही रिएक्शन। और इस रिएक्शन में ये भी पूछ सकता है कि एल्युमिनियम ऑक्साइड कैसा बिहेव कर रहा है, एसिडिक इन नेचर, क्योंकि ये बेस के साथ रिएक्शन करके सॉल्ट और वाटर दे रहा है, ठीक। एल्युमिनियम ऑक्साइड कैसा बिहेव कर रहा है ये भी आपको पूछा जा सकता है। तो एल्युमिनियम ऑक्साइड कैसा है यहाँ पर बताइए, एल्युमिनियम ऑक्साइड कैसा है यहाँ पर बताइए, एल्युमिनियम ऑक्साइड एसिडिक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए हो जाएगा सवाल, बहुत अच्छा सवाल था ये और इसको आप ध्यान रखिएगा, ठीक। इसके बाद अब ये एक अच्छा सवाल लग रहा है, ध्यान से चेक करिए इसको, देखिए ये भी एक अच्छा सवाल लग रहा है भाई, देखते हैं क्या है। 2014 में आया था तीन नंबर में। इस क्वेश्चन को देखिए, देखिए students, P Q R three elements हैं आपके, which undergo chemical reaction according to the following. तो कुछ केमिकल रिएक्शन हमें दी, अब ध्यान से चेक करो, देखो यहाँ पर क्या है, पी टू ओ थ्री ने टू क्यू से रिएक्शन किया, ये आपका क्यू लिखा हुआ है, क्यू लिखा हुआ है, ठीक है। तो अगर आप ध्यान दोगे तो क्यू ने पी को डिस्प्लेस कर दिया, चेक कर लो, क्यू ने अपना ऑक्साइड बना दिया, ये देखिए ये क्यू टू ओ थ्री ऑक्सीजन के साथ, ओ का मतलब ऑक्सीजन, क्यू ने क्या किया, पी को डिस्प्लेस कर दिया, पी बेचारा बाहर हो गया, यानी कि Q is more reactive than P, Q is more reactive than P, check कर लो फर्स्ट रिएक्शन से। और सेकंड रिएक्शन में क्या हो रहा है, ये Q, Q फिर से आया और इसने आर एस ओ फोर में से आर को डिस्प्लेस कर दिया, आर बेचारा बाहर हो गया, यानी कि Q is greater than means Q is more reactive than R, second reaction से ये पता चल रहा है, ठीक। और थर्ड रिएक्शन में क्या पता चल रहा है?
P ने क्या किया, ध्यान से चेक करो, P ने R को बाहर कर दिया, R को ऑक्सीजन से बाहर कर दिया, R बेचारा बाहर चला गया, तो P ने अपना ऑक्साइड बना दिया P2O3, तो यानी कि P is more reactive than R, P is more reactive than R, सही है। अब सुनो, P is more reactive than R, तो ध्यान सुनो, Q P से ज्यादा रिएक्टिव हो P R से, तो ये वाली को और ये वाले रिलेशन को अगर आप देखोगे तो Q सबसे ज्यादा आपको मिलेगा मेरे ख्याल से, फिर P मिलेगा और फिर आपको R, क्योंकि P is greater than R है, तो ये आपका ऑर्डर है, सबसे ज्यादा रिएक्टिव Q, फिर P और फिर R। अब आप एक काम करो, आराम से तसल्ली से इस क्वेश्चन को पढ़िए, ठीक, और देखिए क्या आपसे बन रहा है। देख लो, अच्छा सवाल है, देखो देखो देखो, अच्छा सवाल है, वेरी गुड क्वेश्चन। बताइए आपसे बना, आप लोगों से सबसे बना, बहुत अच्छा सवाल मैं इसको बोलूंगा, पता है 5 नंबर में ऐसे ही सवाल आते हैं या 3 नंबर में, बहुत बढ़िया सवाल है, मतलब बना के दिया ना, है कुछ भी नहीं, पर तुम घबरा जाओगे ना देख के, तुरंत तुम घबरा जाओगे देख के, इसलिए इसीलिए बनाया उसने ऐसा सवाल, ठीक। अब देखो जरा ध्यान से, अब इसके आंसर देने तो मैं कह रहा which element is more reactive, more तो नहीं होना चाहिए मेरे ख्याल से, मोस्ट होना चाहिए, मोस्ट लिखिए यहां, which element is most reactive, तो Q element is most reactive, ठीक है ना, करेक्ट। रीजन क्या है, रीजन अगर पूछेगा तो रीजन में Q ने क्या किया, रीजन दे देना, P को डिस्प्लेस कर दिया एक बार और Q ने R को भी डिस्प्लेस कर दिया। फर्स्ट रिएक्शन में Q ने P को डिस्प्लेस किया उसके ऑक्साइड से, P2O3, P का ऑक्साइड था उसमें से P को डिस्प्लेस कर दिया, और Q ने R सल्फेट के सॉल्यूशन में से R को डिस्प्लेस कर दिया, ठीक है। विच एलिमेंट इज लीस्ट, सबसे कम रिएक्टिव आपका कौन सा है, R है, ठीक है। क्यों? क्योंकि R is displace by R जो है बेचारा वो P से भी डिस्प्लेस हो गया है ना लास्ट में जाके, और R जो है बेचारा वो Q के द्वारा भी डिस्प्लेस हो गया, ठीक, रीजन आपका वही है। State the type of reaction, तो भाई टाइप ऑफ रिएक्शन डिस्प्लेसमेंट बहुत बढ़िया सवाल था, क्योंकि ऐसे सवाल में होता कुछ नहीं है और बच्चे घबरा जाते हैं। जैसे कि मैंने एक कलर वाला क्वेश्चन रिकॉर्ड करके दिया था क्लास में, जैसे कि मैंने रिकॉर्ड करके कलर वाला क्वेश्चन दिया था, सॉल्यूशन के कलर और वो सब सारी चीजें आप लोग देख रहे थे, ठीक है, करेक्ट। तो वो भी बहुत अच्छा सवाल था, अगर आप लोगों ने देखा हो, स्मृति ने पूछा था सवाल। वहां आप कलर सोचोगे, मेटल सोचोगे तो सोचते ही रहोगे, फिर आप जो पूछा जा रहा है उसको आप बताइए, ठीक। जिसमें एक्स वाई जेड ये सब लिख के आता है तो परेशान नहीं होना, आपको जो नॉलेज है उसके हिसाब से काम करिए और आंसर चुपचाप दे दीजिए। अब देखिए बच्चों, अगला जो सवाल है वो मैं नहीं कराऊंगा भाई, मैं क्या ही कराऊं और कितनी बार कराऊं बताओ। मेटल एक्स आता है लो रिएक्टिविटी सीरीज में तो कैसे उसका रिडक्शन करोगे, है ना, मतलब कैसे ऑब्टेन करोगे। वाई मिडिल में आता है कैसे करोगे, जेड हायर रिएक्टिविटी में आता है कैसे। 3 नंबर में पूछा है, सारे आपको लिखने हैं यहाँ पर। आगे देखिए जरा, अब देखो यार ये अच्छा सवाल है, ये अच्छा सवाल है भाई, है ना। देखो जरा कैसे अच्छा सवाल है।
ये अच्छा सवाल है। अब इसको उसने कौन से फॉर्म में पूछ लिया आपसे? एक्स वाई के फॉर्म में। कोई परेशानी नहीं, टेंशन नहीं, कोई भी, कोई परेशानी नहीं। ध्यान से चेक करें बच्चों, the compound X Y two, तो भाई मॉलिकुलर फॉर्मूला उसने हमें क्या दिया? एक्स वाई टू, देने दो, कोई दिक्कत नहीं है। Atom X donates one electron, बहुत बढ़िया, ध्यान दे बच्चे, एक्स ने एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिया, एक्स ने एक इलेक्ट्रॉन क्या कर दिया आपका? डोनेट कर दिया। इसका मतलब एक्स की वैलेंसी कितनी है? प्लस वन है, ठीक, एक्स की वैलेंसी प्लस वन है, ठीक। तो ग्रुप नंबर वन को बिलोंग करता होगा एक्स, सोडियम या पोटेशियम होगा या लिथियम होगा। उसके बाद टू ईच एटम ऑफ, अब देखो बड़ा मजेदार लैंग्वेज है, कह रहा है to each atom of Y, to each atom of Y. अरे भैया बहुत बढ़िया, अरे बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, पूरा नहीं पढ़ा भैया, सॉरी शक्तिमान हो गया, पूरा तो पढ़ो। बहुत बढ़िया सवाल, very good question. Sodium potassium नहीं है, सोडियम पोटेशियम, लैंग्वेज पढ़ी है, लैंग्वेज बड़ी अच्छी। क्या कह रहा है? Atom X donates one electron to each atom, मतलब समझो कि एटम एक्स है और वो आपको फॉर्मूले में दिख भी रहा है, एक्स वाई टू में एक्स के कितने एटम है? One atom, one atom of X, बहुत अच्छा सवाल है, वन एटम ऑफ एक्स है, लेकिन two atom of Y, check कर लो यार, वाई के नीचे टू लगा हुआ है, टू एटम ऑफ वाई है। अब उसने क्या बोला, कह रहा है कि atom X donates one electron to each Y, कितने वाई हैं? दो, तो सामने पहले दो वाई बना लो ऐसे और प्लस लगा के, ठीक है, एक्स बना लो। इसका मतलब एक्स ने एक इलेक्ट्रॉन किसको दिया होगा? ये वाले वाई को, ईच वाई का मतलब हर एक वाई को, इसको और इसको, दो ही तो वाई और एक एक्स है, और एक्स ने एक इलेक्ट्रॉन इसको दिया होगा। तो जरा बताना जरा एक्स कौन है, कौन हो सकता है एक्स, कौन से ग्रुप नंबर में आता होगा एक्स? बोलो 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 फटाफट, कौन से ग्रुप नंबर में आता होगा एक्स? बोलिए। एक्स तो मेटल है पक्का और ग्रुप नंबर टू में आता होगा, बिल्कुल सही बात आपने कर दी, तो ग्रुप नंबर टू में आ जाओ भाई, बहुत सही। बेरिलियम की बात करोगे नहीं, ये कभी मैंने पढ़ाया नहीं आपको क्लास टेंथ में। आप बात करोगे भाई या तो ये मैग्नीशियम होगा या तो ये कैल्शियम होगा। सर आप ये क्यों बता रहे हो? क्योंकि शायद वो जाके पूछ ले आपसे कभी एग्जाम में कि भैया असली वाले एलिमेंट का नाम बताओ, असली में एक्स कौन था, तो आप बोल देना या तो मैग्नीशियम था या तो कैल्शियम था, क्योंकि यही दोनों की वैलेंसी टू प्लस टू प्लस होती है, आपको पता है ग्रुप नंबर टू के मेटल्स हैं, एल्कलाइन अर्थ मेटल्स, ठीक है। तो ये हो गया। अब सुनो, उसके बाद, उसके बाद आगे पढ़ते हैं, कह रहा है show the electron dot structure of X and Y and the formation of X Y two, what is the nature of the bond. अब ध्यान से सुनिएगा, वाई बेचारा एक इलेक्ट्रॉन गेन करता है, तो भाई वाई कौन से ग्रुप को बिलोंग करता होगा? बोलो बोलो बोलो, पीरियोडिक टेबल के कौन से ग्रुप को बिलोंग करता होगा, जल्दी से बताइए जरा। कौन से ग्रुप की वैलेंसी वन बताई थी? सत्रह, और ग्रुप नंबर सत्रह में आपका फ्लोरीन आता है और क्लोरीन आता है। फ्लोरीन के यार कंपाउंड तो तुमने पढ़े नहीं है टेंथ क्लास में, तो उसको कट कर दो, तो यार क्लोरीन होगा, और क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन two comma eight comma seven नहीं होता है, यानी कि वाई जरूर क्या रहा होगा तुम्हारा? क्लोरीन। वाई क्या है तुम्हारा? क्लोरीन, ऐसे ही समझ लो, है ना।
तो कहीं पे लिख दें क्या इसको हम लोग, कहीं पे लिख दें? तो X क्या हो सकता है तुम्हारा, मैग्नीशियम हो सकता है Mg, या फिर कैल्शियम हो सकता है। एंड Y जो होगा बच्चों तुम्हारा वो हो सकता है क्लोरीन, मानते हो कि नहीं? बस अब कर लीजिए, अब कर लीजिए। क्या आपको मैग्नीशियम के आउटर मोस्ट में इलेक्ट्रॉन नहीं पता? मैग्नीशियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता था आपका, टू कॉमा एट कॉमा टू, ठीक। और कैल्शियम का आपका क्या होता था याद करिए, two comma eight comma eight comma two. तो चाहे यार मैग्नीशियम सोचो चाहे कैल्शियम, आउटर मोस्ट शेल में तो दो ही इलेक्ट्रॉन है। और इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर पहले पूछा है उसने, शायद क्या पूछा है, पढ़ो क्या पूछा है। अच्छा नहीं पूछा है, कोई बात नहीं है। अच्छा पूछा तो है यार, electron dot structure of X and Y, पढ़ो पढ़ो पढ़ो, इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर ऑफ X। तो एक्स का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर अब मैं यहां पे आंसर कर रहा हूं, यहां पर एक्स के आउटर मोस्ट में टू डॉट दिखाओगे, वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन दिखाते हैं इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर में, एंड वाई के आउटर मोस्ट में, वाई क्या है तुम्हारा, क्लोरीन है, और क्लोरीन के आउटर मोस्ट में सेवन होते हैं तो सेवन दिखा दोगे, ठीक। One two three four five six और सेवन, सेवन डॉट दिखाओगे। सुन लो ध्यान से, दिख नहीं रहा होगा, ध्यान से देखो, एक दो तीन चार पांच छह सात। मेरी बात ध्यान से सुनो, वेरी इंपॉर्टेंट सुनो, अब तो तुम सब कुछ कर लोगे। सबसे इंपॉर्टेंट क्या था इस क्वेश्चन में बताइए, सबसे इंपॉर्टेंट क्या था इस क्वेश्चन में? सबसे इंपॉर्टेंट इस क्वेश्चन में यह था, फिर से सुन लें सभी बच्चे, ये जो फॉर्मूला दिया था ना भाई उसने आयनिक कंपाउंड का, ये वाला एक्स वाई टू, इसमें आपको पहचानना था कि एक्स का तो एक ही एटम होगा लेकिन वाई के दो एटम है, वेरी इंपॉर्टेंट, यही हमें पहचानना था। एक्स का तो एक ही एटम है लेकिन वाई के दो एटम है, ठीक है, वाई के दो एटम है, करेक्ट। तो बस अब इसको आप इसका फॉर्मेशन दिखा दीजिए। तो फॉर्मेशन कैसे दिखाओगे, एक्स और एक्स के आउटर मोस्ट में टू इलेक्ट्रॉन और प्लस करके एक वाई यहां चिपकाओगे और एक वाई यहां चिपकाओगे, और वाई के इलेक्ट्रॉन को स्टार से दिखाना हो तो स्टार से दिखा दो, एक दो तीन चार पांच छह सात, और नीचे वाले वाई को थोड़ा सा देखो जगह की थोड़ी कमी है, वैसे तो आप लोग समझदार हो कर लोगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक। तो ध्यान से चेक करो, एक इलेक्ट्रॉन ये इसको देगा और एक इलेक्ट्रॉन ये इसको देगा, और एरो लगा के आंसर क्या आएगा, एक्स के ऊपर टू प्लस चार्ज आएगा, जैसे एम जी टू प्लस होता था, है ना। और वाई, वाई की हालत क्या हो गई, वाई के पास एक दो तीन चार पांच छह सात तो इसके खुद के थे और एक इसने गेन कर लिया, और इसकी वजह से इसके ऊपर माइनस साइन आ गया, और स्क्वायर ब्रैकेट लगाने के बाद, स्क्वायर ब्रैकेट लगाने के बाद y के कितने एटम है, टू, इसलिए होल ट्वाइस लगा दोगे यार, खेल खत्म। चेक कर लो, ठीक है, खेल खत्म। ये सब कुछ मत देखना इनका, मैं पहले बता दे रहा हूँ, जैसे NCERT में किया वैसे करोगे, होल ट्वाइस लगा के, ठीक है, होल ट्वाइस लगा के। कोई डाउट है बताओ, कोई डाउट है? और अगर पूछेगा कि रियल एग्जाम्पल में ये कंपाउंड कौन सा कंपाउंड हो सकता है, तो MgCl2 हो सकता है, चेक कर लो। असली में ये क्या हो सकता है, X मैग्नीशियम और Y हो गया क्लोरीन, तो मैग्नीशियम क्लोराइड का हो सकता है एग्जाम्पल। कोई डाउट है बताइए? हालांकि पूछा नहीं, अगर पूछ लेता तो हम बता देते हैं। हाँ पूछ लेता तो हम कैल्शियम क्लोराइड भी बता सकते हैं, ऐसी बात नहीं है भाई। Either it will be magnesium chloride और इट विल बी, अगर पूछ लेता तब हम बताते हैं, अगर नहीं पूछा है तो ज्यादा वहां पर आपको अपना नॉलेज दिखाने की जरूरत नहीं है, ठीक। ये चीज हो गई। अब देखिए सारी बातें बता दी मैंने आपको, और क्या पूछा उसने, कुछ पूछा है क्या? द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कुछ पूछा है क्या? हाँ, कह रहा है राइट एनी फॉर्मेशन तो मैंने दिखा दिया, कह रहा है write any three properties of X Y two. अब बताओ क्या ये आयनिक कंपाउंड नहीं है? क्या ये आयनिक कंपाउंड नहीं है बताइए? और आयनिक कंपाउंड की आप थ्री प्रॉपर्टी नहीं लिख लोगे बताओ? थ्री प्रॉपर्टी नहीं लिख लोगे आयनिक कंपाउंड की बताओ? क्रिस्टलाइन होते हैं आपको पता है, हाई मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट होता है, सॉल्युबल होते हैं किसमें? पोलर सॉल्वेंट वाटर में, तो पोलर सॉल्वेंट वाटर में सॉल्युबल होते हैं और इनसॉल्युबल होते हैं किसमें? Organic, organic solvent. Organic solvent जैसे कि आपके केरोसिन हो गए नॉन पोलर, केरोसिन और पेट्रोल, याद है? केरोसिन एंड पेट्रोल, ये हो गए आपके क्या, ये हो गए आपके क्या, ये हो गए आपके नॉन पोलर, ठीक, इसमें इनसॉल्युबल होंगे नॉन पोलर में। और सुनो, कंडक्ट, कंडक्टिविटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी में आप पूरी बात लिखिएगा, सॉलिड स्टेट में नॉन कंडक्टर, सॉलिड स्टेट में नॉन कंडक्टर, याद है, due to their rigid structure there is no free ion. और एक्वस स्टेट या मोल्टन स्टेट में जो है आपके पास फ्री आयन आएंगे तब कंडक्ट करेंगे। तो भैया पूरी बात ठीक से लिखनी है आपको। सवाल था पांच नंबर का, पांच नंबर का सवाल था, और देख लीजिए यही आपका ट्रेंड है एग्जाम का, आयनिक कंपाउंड पे पांच नंबर का सवाल मेटल नॉन मेटल से, और कोई सवाल आया ही नहीं होगा पूरे पेपर में, सीधे पांच नंबर का सवाल आ गया। चेक कर लो भाई, बताइए कोई डाउट है? हो जाएगा, कर लोगे? बोलो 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 फटाफट, ठीक है हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं भाई, अगला सवाल आ जाओ भाई, कहाँ गया? अब देखो कुछ वैल्यू बेस्ड सवाल दिए हुए, तो जो काम की चीज़ होगी वो मैं आपको बताऊंगा। रुको पहले इधर से कुछ सवाल कर लेते हैं। एक्सप्लेन द, ठीक है ये तुम कर लोगे। देखो जो नहीं हो कर पाओगे आप, मुझे पता है तुम क्या, सारे तो करा दिए ना मैंने, स्टूडेंट दिस और इन द रिएक्टिविटी, ये तुम ऐसा ही कर लोगे, ठीक। उसके बाद ये एक अच्छा थोड़ा सवाल दिया है, ऐसे ही तुम्हें कंफ्यूज करने के लिए उन्होंने दिया हुआ है, ठीक है। तो इसको तुम देखना चाहो तो देख सकते हो, इसको तुम ऐसे ही यार दे दिया है तुम्हें, अगर तुम इसको देखना चाहते हो तो देख सकते हो, ठीक। ये आठ नंबर सवाल, ठीक, क्वेश्चन नंबर एट को पढ़ लीजिए आप आराम से, एक बार आप इसको आराम से पढ़ लीजिए। तो इसके लिए आपको रिएक्टिविटी पता होनी चाहिए बस, और ठीक। तो आपका क्या आता है, आपका पोटेशियम आता है, सोडियम, ये सब आता है आपका पहले, फिर मैग्नीशियम करते करते आप लेड तक पहुंचोगे, ठीक है।
पोटेशियम, सोडियम आपका, फिर कैल्शियम आता है आपका, फिर आपका मैग्नीशियम आएगा, ठीक, फिर आपका क्या आएगा बताइए, एल्युमिनियम, फिर जिंक आएगा, फिर आपका आयरन आएगा, एल्युमिनियम जिंक आयरन लेड, और फिर आपका आएगा क्या, हाइड्रोजन, फिर कॉपर, ठीक है, फिर आपका सिल्वर, फिर गोल्ड, इस तरीके, मतलब मरकरी वो कर लेना नीचे, मरकरी, फिर आएगा आपका सिल्वर और गोल्ड, कॉपर, मरकरी, सिल्वर और गोल्ड। अब आप चेक कर लो, जिंक को इन्होंने डाला है, सॉल्यूशन फर्स्ट कौन सा आपका बताओ, एल्युमिनियम सल्फेट, ठीक। अब बताओ क्या जिंक आपका जो है एल्युमिनियम सल्फेट को डिस्प्लेस करेगा, मतलब एल्युमिनियम को डिस्प्लेस करेगा एल्युमिनियम सल्फेट से? नहीं करेगा, क्योंकि zinc is less reactive than aluminium, तो एल्युमिनियम को डिस्प्लेस नहीं करेगा तो एल्युमिनियम से रिएक्शन नहीं करेगा। फिर जिंक क्या जिंक सल्फेट से करेगा? नहीं करेगा, वो डायनेमिक होता है सिस्टम, मैंने आपको क्लास में बताया था, बट हम लिखेंगे नहीं। जिंक को ही जिंक सल्फेट में डालोगे यार, क्यों क्यों? जिंक को अगर आप जिंक सल्फेट में डालेंगे तो सिस्टम में डायनेमिक होगा, डायनेमिक मतलब इक्विलिब्रियम में होगा, वही प्रोडक्ट आपको वापस मिल जाएगा, तो इसलिए इसको भी नहीं लिखेंगे। फिर फेरस सल्फेट, ठीक, अब जिंक क्या आयरन सल्फेट से आयरन को कर देगा? Yes sir, zinc is more reactive than iron, कर देगा। फिर zinc is more reactive, zinc greater than iron का मतलब zinc is more reactive than iron. उसके बाद फिर तो इससे करेगा, एंड कॉपर सल्फेट से करेगा क्या जिंक, बताइए? जिंक कॉपर के ऊपर आता है तो जिंक इज मोर रिएक्टिव, तो यस रिएक्शन हो जाएगी। और कलर चेंज कॉपर सल्फेट का यहां ब्लू से कैसा हो जाएगा, ट्रांसपेरेंट, क्योंकि जिंक सल्फेट आपका ट्रांसपेरेंट होता है। ट्रांसपेरेंट मतलब कलरलेस बोल दो तो ज्यादा अच्छा है, ट्रांसपेरेंट की जगह अगर आप कलरलेस बोल दो तो ज्यादा अच्छा है। जिंक सल्फेट एक्वस कलरलेस। उसके बाद यहां पे फेरस सल्फेट आपका ग्रीन होता था, और ग्रीन से कहां चला जाएगा ये बताइए, कलरलेस। बस खत्म, ये सवाल आपका खत्म हो गया। बताइए कोई डाउट है? उसके बाद अब यहां से देखिए जरा, यहां से एक ये क्वेश्चन आपको पूछा हुआ है यहां पर, नाइन्थ नंबर क्वेश्चन को ध्यान से जरा चेक करिए, नाइन्थ नंबर को क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। एल्युमिनियम की स्ट्रिप, अब इसकी रिएक्शन लिखवा रहा हूं बस, है ना। एल्युमिनियम की स्ट्रिप आपने ली और सॉल्यूशन ऑफ कॉपर सल्फेट में डाला, ठीक। तो एल्युमिनियम की स्ट्रिप ली और कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में C U S O four aqueous, तो क्या बनेगा, ये खास बात है यहाँ, बनाना क्या है, तो आपको पता है एल्युमिनियम पे कितना होता है आपका, aluminium is more reactive than copper, aluminium is more reactive than copper, तो एल्युमिनियम पे थ्री प्लस और सल्फेट होता है आपका टू माइनस, तो ये थ्री इधर और टू इधर, तो आ जाएगा आपके पास L two S O three, sorry L two S O four का होल थ्राइज। ये बात है बस कि मुझे ये बताना था कि फॉर्मूला कैसे बनाना है।
डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगी तो A L two S O four का होल थ्राइस बनेगा आपका और कॉपर आउट हो जाएगा, ठीक है। तो धीरे धीरे क्या होगा आपका, ये जो ब्लू कलर है फेड अप हो जाएगा और aqueous solution of aluminium sulphate transparent type का होता है, थोड़ा सा कलरलेस है ना, तो ये चीज़ हो गया, करेक्ट। अब आप चेक कर लो, यहाँ ये एक्वस बन जाएगा और कॉपर आपकी सॉलिड आउट हो गई। बैलेंस कर लीजिए, सल्फेट कितने, थ्री, तो हम यहाँ थ्री लगा देंगे तो कॉपर थ्री हो गया, कॉपर थ्री लगा दिया, एल्युमिनियम टू, बैलेंस हो गई, चेक कर लो। रिएक्शन के लिए बस मैंने आपको पढ़ाया था। और जैसे ही आपने किसके साथ कराए, एल्युमिनियम का कॉपर सल्फेट, ठीक उसी तरीके से जिंक सल्फेट के साथ भी होगा एल्युमिनियम का, चेक कर लो, आराम से चेक कर लो। रिएक्शन यहाँ इंपॉर्टेंट बात है भाई, बाकी तो तुम कर ही लोगे तो मुझे भी पता, रिएक्शन इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, करेक्ट। बात समझे कि नहीं समझे? तो ये चीज़ है। क्या आगे बढ़ जाए, कर लोगे? अब देख लेता हूँ कि कौन सा क्वेश्चन और आपका बचा हुआ है, है ना, कोई जो क्वेश्चन ना हो पाए। अब तो सब कुछ आप लोग को पता ही है, है ना, कॉपर सल्फेट्स एंड ये भी कर लोगे आप। हाँ ये अच्छा यार सवाल है। <laughs> देखो पता है ऐसे ही बेवजह बात तुमसे कर दिया आज उसने फिल इन द ब्लैंक्स में। चलो क्वेश्चन नंबर सेवन बता दो, और क्या भर दें यहाँ फिल इन द ब्लैंक्स। ये फिल इन द ब्लैंक्स है, मेटल का नाम बताओ, क्या फिल करना चाहोगे? बहुत फेमस है, आयरन, यस आयरन। तो इसमें हम लोग फिल करेंगे आयरन, ठीक, आयरन हमने फिल किया, बिल्कुल सही बात बताई आपने। उसके बाद ये तुम कर लोगे, कर लोगे, कर लोगे, कर लोगे भाई, ये कर लोगे। देखो ये वाला सवाल देखो, जिंक के पीस को कॉपर सल्फेट में डाला तो ब्लू कलर से कलरलेस हो जाएगा, और जो ब्राउन कलर का जो आपका कॉपर है रेडिश ब्राउन, वो डिपॉजिट हो जाएगा जिंक की स्ट्रिप के ऊपर, ठीक है। ये भी आपको पता है, ये भी तुम रिएक्शन कर लोगे हाइड्रोजन वाली, ठीक है। ये एक डायग्राम बना के दे दिया तो बच्चे डायग्राम ही देखते घबरा जाएंगे तुरंत, घबराने की जरूरत है नहीं आपको कोई भी यहाँ पर, ठीक है। जो उल्टे सीधे सवाल आते हैं वो सबसे आसान होते हैं, याद रखिएगा। डायग्राम बना दे, कहीं कुछ उल्टी सीधी रिएक्शन लिख दे तो वही तो सबसे आसान होता है। ये देखिए अब आप देख लो, इसमें कह रहा है student perform the following four experiment. चार डायग्राम बच्चों आपको बना के दे दिए, एच सी एल में सिल्वर, F E S O four में कॉपर और कॉपर सल्फेट में एल्युमिनियम और ए जी सिल्वर नाइट्रेट में गोल्ड, ठीक है ना। अब देखिए कह रहा है in which experiment no reaction occur, कोई रिएक्शन नहीं होगी। अब बताओ क्या सिल्वर हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर देगा? बताइए, बताओ। रिएक्टिविटी सीरीज आपकी पोटेशियम सोडियम हो गया आपका, कैल्शियम ठंडे पानी से, मैग्नीशियम आपका गर्म पानी से, फिर एल्युमिनियम, आयरन, जिंक, उसके बाद आता था आपका क्या, लेड, है ना, फिर आता है आपका हाइड्रोजन, उसके बाद आता था आपका क्या, कॉपर, फिर आपका आता था मरकरी, फिर आता था आपका क्या, सिल्वर, फिर आता था आपका गोल्ड। तो हाइड्रोजन के ऊपर जो लोग हैं वही तो हाइड्रोजन को डिस्प्लेस करेंगे एसिड से, ठीक। तो आप मुझे बताओ क्या सिल्वर एच सी एल के साथ करेगा? कभी नहीं कर पाएगा बेचारा।
ठीक है, नो रिएक्शन, क्योंकि silver is less reactive than hydrogen, तो एसिड, ये एसिड है आपका HCl, acid hydrochloric acid aqueous, तो इसमें से हाइड्रोजन डिस्प्लेस नहीं कर पाएगा। ठीक, इसमें से आपका जो है हाइड्रोजन डिस्प्लेस नहीं कर पाएगा, तो यार फर्स्ट वाले में नहीं हुआ, जिसमें नहीं लिखनी वो हमें टिक करना है, है ना, नो रिएक्शन अकर वाले में, तो इसमें नहीं होगी, इसको टिक करेंगे। सेकंड वाला, क्या कॉपर आयरन को डिस्प्लेस कर देता है? कभी नहीं, चेक कर लो, कॉपर आयरन से नीचे आता है, तो कॉपर आयरन सल्फेट में से आयरन को डिस्प्लेस नहीं करेगा, तो सेकंड वाले में भी नहीं होगी, तो इसको भी टिक करोगे। एल्युमिनियम, अब चेक कर लो यार कहाँ गया एल्युमिनियम जो है, क्या वो कॉपर सल्फेट को डिस्प्लेस कर देगा? बताओ, यस, ठीक है, अभी करके दिखाया था मैंने ना एल्युमिनियम का कॉपर सल्फेट के साथ, अभी करके दिखाया था। तो ये आपका नहीं सेलेक्ट करना है क्योंकि इसमें रिएक्शन अकर्स, इसमें क्या होगा, रिएक्शन अकर्स, जिसमें नहीं होगी वो सिलेक्ट करना है, तो इसमें रिएक्शन अकर्स, इसमें होती है। फिर लास्ट वाले में क्या, गोल्ड AgNO3 में से, अब चेक कर लो, gold is less reactive than silver nitrate, तो गोल्ड सिल्वर नाइट्रेट AgNO3 में से सिल्वर को डिस्प्लेस नहीं कर पाएगा, तो फोर्थ भी हमारा नहीं कर पाएगा, तो फर्स्ट सेकंड फोर्थ, बताइए कोई डाउट है? हो जाएगा। इसके बाद आज स्मृति ने एक बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा था, जाके देख लीजिएगा, acid acid base and salt वाला है ना, तीन दो बेस दे देगा एक एसिड, या दो एसिड दे देगा एक बेस। एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कैसे पहचानोगे, एसिड पहचान पाओगे कि बेस, तो कैसे कैसे कैसे, देख लीजिएगा उसको, बहुत अच्छा क्वेश्चन था वो। कह रहा है iron filings are put in different test tubes A B C D, तो भाई ए में जिंक सल्फेट रखा है, बी में कॉपर सल्फेट, इसमें एल्युमिनियम सल्फेट, इसमें। अब आपको बताना है कि आयरन कहाँ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन दिखाएगा, तो चेक कर लो, आयरन क्या जिंक को डिस्प्लेस कर पाएगा, बताइए, जिंक को डिस्प्लेस कर पाएगा? नहीं, ठीक। फिर आयरन क्या कॉपर सल्फेट को डिस्प्लेस कर पाएगा? यस, कॉपर सल्फेट से कॉपर को कर देगा, यस। फिर इसमें क्या एल्युमिनियम को कर देगा आयरन? नो। फिर एल्युमिनियम क्या कैल्शियम को कर देगा? नो। आराम से सवाल एक बार पढ़ लो बस ऐसे ही, बाकी तुम्हें सब पता है रिएक्टिविटी सीरीज से, देख लो आराम से, देख लो देख लो देख लो। अंदर आयरन रखा हुआ है, यहाँ आयरन रखा हुआ है, बताइए हो गया, ठीक है। अब देखो जरा ध्यान से, हाँ ये फिर से वैसे ही सवाल दिया, अब basis of sequence of reaction element the most and least reactive. अब बताइए यहां से वैसा ही होगा आपका सवाल जैसे भी उसने दिया था बनाकर, बताओ। ए ने बी को डिस्प्लेस कर दिया तो A is more reactive than B, उसके बाद सी ने ए को डिस्प्लेस कर दिया तो C is more, C is more reactive than A. तो अब आपका इन दोनों को देख के ऑर्डर क्या बना कि सी तो ए से भी ज्यादा है, सी तो ए से भी ज्यादा है और ए बी से ज्यादा था, तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन हो गया आपका सी, मोस्ट रिएक्टिव, और लीस्ट रिएक्टिव कौन सा हो गया आपका बी। बताइए कोई डाउट है?
आराम से देख लो, रिएक्शन बन जाएगी, बताइए कोई डाउट है? नहीं। अब देखिए जरा ध्यान से यहाँ पर नेक्स्ट, ये देखिए क्वेश्चन आया, कह रहा अनीता, पढ़ लो पढ़ लो सवाल पढ़ लो, पढ़ लिया। अब बताओ ज्वेलरी उसकी किसकी बनी होगी, कौन सा मेटल होता है जो एक्सपोज टू एयर करने के बाद ब्लैक हो जाता है? सिल्वर, ठीक। तो आपको पता है सिल्वर मेटल होगा तो उसके ऊपर किसकी कोटिंग आ जाती होगी? सिल्वर सल्फाइड की, ए जी टू एस की, याद है, सौ बार बता चुका हूं। फिर what is the process called, इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? कोरोजन हो गया, कोरोजन हो गया। और तीसरा कोई क्वेश्चन ही नहीं था, तीसरा कोई क्वेश्चन ही नहीं था। अब देखो जरा ध्यान से, अब यहाँ पे एक ऐसा ही सवाल है तो थोड़ा सा आपको मैं बस बताना चाहता हूँ, थोड़ा ध्यान से जरा समझिए। देखो एक बात मैं आपको, एक बात मैं थोड़ा सा आपको पहले ही बताना चाहता हूँ, थोड़ा ध्यान दीजिएगा जरा। देखिए ग्रुप नंबर 16 जो है आपका पीरियोडिक टेबल में, ठीक, उसमें आपका ऑक्सीजन आता है और सल्फर आता है, ठीक। तो एक बात बताओ, अगर मेटल के ऑक्साइड बेसिक इन नेचर है, सुन लीजिए ध्यान से, अगर मेटल के ऑक्साइड बेसिक इन नेचर है, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे आपका हो गया कॉपर ऑक्साइड या हो गया आपका सिल्वर ऑक्साइड, तो अगर मेटल के ऑक्साइड ऑक्सीजन से करके बेसिक इन नेचर, तो मेटल के सल्फाइड भी कैसे होते होंगे? बोलो बोलो बोलो, मेटल के सल्फाइड भी कैसे होते होंगे? बेसिक इन नेचर, ठीक है। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। मतलब अगर आपने सिल्वर को खुला छोड़ दिया एक्सपोज टू एयर, अगर उसने हाइड्रोजन सल्फाइड से रिएक्शन कर ली, ठीक, तो आपका यहाँ पर क्या बनता है? सिल्वर सल्फाइड Ag2S और हाइड्रोजन गैस निकल जाती है, ठीक। तो ये जो आपका बन रहा है यहाँ पर, ये बेसिक इन नेचर है। मेटल कौन है? सिल्वर, तो सिल्वर का सल्फाइड क्या है आपका? बेसिक इन नेचर है, ठीक। तो ये बेसिक इन नेचर है। अब सवाल पढ़ लो ध्यान से, कह रहा है Shashi bought new silver anklets, after a month she found that anklets turn, कोई तो नया एंकलेट वो खरीद के लेके आई है, ठीक है, कोई ज्वेलरी वेलरी कुछ होगी जो भी खरीद के लेके आई, तो उसके ऊपर ब्लैक कोटिंग हो गई है। अब बताओ कौन से मेटल पे ब्लैक कोटिंग अपने आप हो जाती है अगर उसको हम संभाल के ना रखें, यानी कि उसको अगर हम एक्सपोज टू एयर ना करें तो सिल्वर, तो इसका मतलब सिल्वर। तो she has doubt that it is not of pure silver, but her neighbour Rakhi told her that it is of pure silver and advise her to wash it with the tamarind और लेमन जूस। अब आप समझ गए होगे लस्चर बैक, चमक वापस आ जाएगी। तो उसकी एक फ्रेंड होगी राधा या राखी जो भी है, उन्होंने बोला टैमरिंड, टैमरिंड यानी इमली से इसको धो दो, इमली से पानी लगा के बढ़िया इमली और पानी का घोल मिलाओ, सॉल्यूशन बना के धो दो। इमली में क्या होता है? एसिड होता है, टार्टरिक एसिड, ओके, और लेमन में आपका सिट्रिक एसिड, तो एसिडिक इन नेचर। तो अब आप देख लो एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगी, समझ गए। तो जब उसके सिल्वर के आर्टिकल, ये सिल्वर का आर्टिकल है और सिल्वर के आर्टिकल के ऊपर उसका इस तरीके से Ag2S की ब्लैक लेयर आ गई होगी, तो इस ब्लैक लेयर को वो क्या करेगी, समझ गए होगे, मैं क्या ही बताऊं।
ठीक है, क्योंकि ये सिल्वर की जो ब्लैक लेयर है ये सिल्वर सल्फाइड की वजह से इसकी ब्लैक लेयर है, तो इसका नेचर तो बेसिक है, तो एसिड से साफ करोगे तो एसिड बेस रिएक्शन होगी, ठीक है, और ऊपर से ए जी टू एस का लेयर डिसॉल्व हो जाएगा, हट जाएगा ऊपर से, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होगी, जो बोलना है बोल दो, ठीक है, एसिड बेस रिएक्शन होगी, और फिर से चमक वापस आ जाएगी, ऊपर से ए जी टू एस का जो है लेयर चला जाएगा, ठीक है। उसके बाद आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, ठीक है, वाई एंकलेट्स टर्न ब्लैक, तो ए जी टू एस की लेयर आ गई होगी, हाइड्रोजन सल्फाइड से रिएक्शन करके बता दिया मैंने। उसके बाद why the anklets become lustrous on washing with the tamarind, मैंने आपको बताया कि अब आप चेक कर लो, ये आंसर लिखें खुद ही से चेक कर लो, सब कुछ तो मैंने बता दिया। उसके बाद what value are exhibited by Rakhi, अरे ठीक है भाई, वैल्यू वैल्यू उसने, वो सिंसियर है और उसको नॉलेज है साइंस का, और क्या है, ठीक है, राखी को हो जाएगा। पढ़ लिया आंसर, पढ़ लो यार, आंसर पढ़ लो एक बार, क्या जा, ठीक। तो ये है, अब इसमें देख लेंगे अगर कोई अच्छा क्वेश्चन बचा तो बचा, नहीं तो उसका इसका ना एग्जाम्पलर, इसका एग्जाम्पलर कराने वाला है, इसका मेटल नॉन मेटल का एग्जाम्पलर कराने वाला है, उसमें छः सात घंटे लगेंगे, उसको फिनिश कर देंगे, खासकर उसके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, ठीक है। अभी तो आप जाइए, देखते हैं इसमें वैसे कुछ बचा है नहीं, देख लेंगे एक दो क्वेश्चन है, अगर कुछ कराने लायक होगा तो करा देंगे, जाइए।